अगर आप गव माता को बहुत प्यार करते हैं तो आज की वीडियो आपको थोड़ी दुख दे सकती है क्योंकि गाएं की आतों से विदेशों में टैनिस के रैकेट बनाये जा रहे हैं ये जो modern tennis racket से बड़े बड़े खिलाडी tennis खिलते हैं उसे बनाने के लिए plastic का इस्तमाल नहीं किया जाता बलकि गाएं की आतों का इस्तमाल किया जाता है tennis का इतिहास अगर देखा जाए तो साल 875 में पहली बार भेडों की आतों से tennis के racket बनाए गए थे और बाद में साल 1960 हाते आते गाएं की आतों के तारों का इस्तमाल होने लगा आपको ये जानकर हैरानी होगी कि एक racket के तार को बनाने के लिए 2-3 गाएं के आतों का इस्तमाल किया जाता है लेकिन जादातर प्लेयर्स आतों के तार वाले racket से खेलना पसंद करते हैं उनके मताबिक गाएं की आतों से बने टैनिस के racket में softness जादा होती है और इससे high elasticity भी मिलती है जिससे खिलाडियों का performance बूस्ट होता है और उन्हें खेलने में आसानी होती है पर सिर्फ अपने मजे के लिए गाएं माता की चमड़ी उधेर देना